Pro Kabaddi season 10 का पहला लेग कंप्लीट हो चुका है। पहला लेग था अहमदाबाद लेग एंड इसी के साथ टोटल 11 मैचेस कंप्लीट हो चुके हैं। आज से बेंगलोर का लेग स्टार्ट हो जाएगा एंड हमने इस चैनल पे अब तक मैचेस के प्रीव्यू कर लिए, पीकेएल के पॉइंट्स टेबल जान लिया एंड आइए इस वीडियो में टॉप रेडर्स पर नजर डाल लेते हैं अहमदाबाद लेग के बाद। तो शुरुआत करते हैं नंबर 10 के साथ। तो नंबर 10 पे गुमान सिंह है, यू मुंबा के एक बहुत बेहतरीन रेडर। इन्होंने अभी तक दो मैचेस खेले जिसमें 15 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया है। यूपी योद्धास के अगेंस्ट 5 पॉइंट स्कोर किया था एंड गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट सुपर 10 स्कोर किया था। तो गुमान सिंह 15 रेड पॉइंट्स के साथ टॉप रेडर्स के लिस्ट में नंबर 10 पे है। नंबर 9 की तरफ बढ़े तो नंबर 9 पे रोहित गुलिया है। गुजरात जायंट्स के रोहित गुलिया जो एक ऑलराउंडर है लेकिन टॉप रेडर्स के लिस्ट में है, चार मैचेस खेल चुके हैं, 16 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया है। सबसे पहले तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट इन्होंने चार रेड पॉइंट स्कोर किया था, बेंगलुरु बुल्स के अगेंस्ट तीन पॉइंट्स, यू मुंबा के अगेंस्ट सात पॉइंट्स एंड पटना पायरेट्स के अगेंस्ट दो रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था एंड ऐसी करते करते 16 रेड पॉइंट्स इनके हो चुके हैं। नंबर आठ की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर आठ पे तमिल थलाइवास के अजिंक्य पवार आ चुके हैं एंड मैं आपको बता दूं कि अजिंक्य पवार ने सिर्फ एक ही मैच खेला है एंड इस एक मैच के परफॉर्मेंस की वजह से टॉप टेन में आ चुके हैं। पहली मैच में 18 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था। कौन सी टीम के अगेंस्ट स्कोर किया था? दबंग दिल्ली के अगेंस्ट स्कोर किया था। नंबर सात की तरफ बढ़े तो नंबर सात पे पटना पायरेट्स के सचिन तनवर है। सचिन तनवर ने दो मैचेस खेले जिसमें 18 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया है। पहला मुकाबला जो तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट था उसमें सुपर टेन स्कोर किया जिसमें इनको 14 पॉइंट्स मिले एंड गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट इन्होंने चार पॉइंट स्कोर किया था एंड इस 18 पॉइंट्स के बदौलत टॉप सेवन में है। नंबर छह की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर छह पे एक राइजिंग स्टार हम कह सकते हैं यू मुंबा के आमिर मोहम्मद जाफर दने से दो मैचेस खेले जिसमें इन्होंने 20 रेड पॉइंट स्कोर किया है। यूपी योद्धास के अगेंस्ट अपने डेब्यू मैच में 11 रेड पॉइंट स्कोर करना एंड गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट नौ रेड पॉइंट स्कोर करना, तो यहाँ पे दो मैचेस में कंसिस्टेंट रहे एंड उम्मीद करते हैं कि आने वाले मैचेस में भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए। एंड uh, थोड़ा सा मैं आपका समय लेना चाहता हूँ because मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपने Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो because Telegram channel पे हम सब कुछ कवरेज कर रहे हैं एंड आने वाले दिन में और इंप्रूवमेंट करने वाले। तो जिन्होंने भी अभी तक हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है फटाफट ज्वाइन कर लो। कबड्डी के हर एक चीज आपको हमारे Telegram चैनल पे देखने को मिल जाएगा। तो मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा, आप खुद जाके चेक कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports nift seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। नंबर पांच की तरफ बढ़े तो नंबर पांच पे यूपी योद्धास के सुरेंद्र गिल है। सुरेंद्र गिल ने दो मैचेस खेले हैं, अब बीस रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया है।
यू मुंबा के अगेंस्ट सात पॉइंट स्कोर किया था एंड अभी रिसेंटली हरियाणा स्टीलर्स के अगेंस्ट सुपर टेन स्कोर किया था तेरह रेड पॉइंट्स। तो यहाँ पे सुरेंद्र गिल बीस पॉइंट्स के साथ नंबर पांच पे है। नंबर चार की बात की जाए तो नंबर चार पे हाई फ्लायर तेलुगु टाइटंस के पवन सहरावत आ चुके हैं। पवन सहरावत ने दो मैचेस खेले, दो मैच में इनको 21 रेड पॉइंट्स मिल चुका है। दोनों ही मैच में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। सबसे पहले गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट इन्होंने 10 रेड पॉइंट स्कोर किया एंड पटना पायरेट्स के अगेंस्ट 11 रेड पॉइंट स्कोर किया। तो दोनों ही मैचेस में इन्होंने सुपर टेन स्कोर किया है। नंबर तीन की बात की जाए तो नंबर तीन पे पिछले सीजन के best raider Jaipur Pink Panthers के अर्जुन देसवाल है। अर्जुन देसवाल ने दो मैचेस खेले एंड इन दो मैचेस में तेईस रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया है। सबसे पहले पुनेरी पलटन के अगेंस्ट इन्होंने सत्रह रेड पॉइंट स्कोर किया था एंड बंगाल वॉरियर्स के अगेंस्ट छह रेड पॉइंट स्कोर किया था। तो ओवरऑल अर्जुन देसवाल अच्छे फॉर्म में है एंड इस तेईस रेड पॉइंट्स के साथ नंबर तीन पे है। नंबर दो की बात कर लेते हैं तो नंबर दो पे गुजरात जायंट्स के राकेश सुंगरोया है। राकेश सुंगरोया ने चार मैचेस खेले एंड इन चार मैचेस में 26 रेड पॉइंट्स इनके पास आ चुके हैं। सबसे पहले तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट पांच पॉइंट्स, बेंगलुरु बुल्स के अगेंस्ट तीन पॉइंट्स, यू मुंबा के अगेंस्ट सात पॉइंट्स एंड पटना पायरेट्स के अगेंस्ट सुपर टेन स्कोर किया था। एंड इस सभी परफॉर्मेंस को मिला के इनके पास कुल 26 अंक हो चुके हैं, पॉइंट्स हो चुके हैं एंड इसी के साथ नंबर दो पे है। एंड अभी फिलहाल बात की जाए नंबर एक की तो अभी नंबर एक पे सोनू जागलान है। सोनू जागलान ने यहाँ पे चार मैचेस खेले हैं एंड तैंतीस रेड पॉइंट्स हो चुके हैं। गुजरात जायंट्स के यहाँ पे सुपर सब प्लेयर है सोनू जागलान। पिछले मैच में अच्छा नहीं खेले लेकिन बाकी के स्टार्टिंग के तीन मैचेस में काफी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया, जहां पे तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट ग्यारह पॉइंट्स, बेंगलुरु बुल्स के अगेंस्ट दस पॉइंट, यू मुंबा के अगेंस्ट ग्यारह पॉइंट्स एंड पटना पायरेट्स के अगेंस्ट सिर्फ एक ही पॉइंट इन्होंने स्कोर किया। एंड इस तैंतीस रेड पॉइंट्स के साथ अभी टॉप रेडर्स के लिस्ट में नंबर एक पे सोनू जागलान है। आपका फेवरेट खिलाड़ी अभी इस लिस्ट में है कि नहीं, आप कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड जब बेंगलोर का लेग कंप्लीट होगा, जब 22 मैचेस कंप्लीट हो जाएंगे तो क्या इस लिस्ट में हमें कुछ बदलाव देखने को मिलेगा? आप अपने प्रेडिक्शन कमेंट करके बता सकते हो। एंड टॉप रेडर्स का वीडियो आपने देख लिया तो टॉप डिफेंडर्स का वीडियो भी देख लीजिए, छोटा सा वीडियो है, लेफ्ट साइड पे आपको देखने को मिल जाएगा एंड राइट साइड पे pkl season 10 का नया पॉइंट्स टेबल आपको देखने को मिल जाएगा। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.